आगरा में राम कथा के आयोजन को लेकर आमंत्रण पत्र का विमोचन किया गया आगरा में स्री राम कथा के भब्य आयोजन को लेकर आमंत्रण पत्र का विमोचन हुआ राम कथा 18 जून से 25 जून तक होटल विश्वास लोहा मंटी मायूत होने जा रही जिसको लेकर आज एक आमंत्रा पत्र का विमोचन आयोजकों द्वारा किया गया 18 जून को कलस यात्रा निकाली जाएगी स्री राम कथा कायस्त राश्टिय संद डॉक्टर प्रग्या भारती जी के मुखार बेंसिस ने वो मिली गया आयोजकों में सभी सहरवासियों ने राम कथा कायस्पान करने के लिए आमंत्रित किया है विनूद गोला आगरा समाचार व मिलेगी ज्यादा से ज्यादा और भारी से भारी संख्या में आकर उसका लाव उठाए बहुत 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 अले बाती जो कथा वाच्शक में आ रही है उनको तोता करताल दाउजी के मंदे से दोहोडों की बग्गी में बैठा कर और कथा कलश यात्ता के साथ साथ लोगम हो रहा है इसमें अधिक से अधिक मात्का में शोगन का धर्म लाब करते हैं सभी को चैशी रांग मैं अरेज गोस्वामी डैली के टागरा और आयोजन के बारे में बताना के बताना चाहता हूं कि आगरा की घर्की पर हमने प्रभु श्रीर राम की राम कथा का पावाय और योजन किया गया है जो की कथा प्रारम हमारी 18 जून 2023 से रवीवार को प्राटा कलश यात्रा जो की आध बजे से प्रारम होगी डाउजी के मंदिर क्योका कलाब से प्रारम होकर लोहामंदी बजार राजमंदी पुराने चोराई से ब्रमड करते हुए कथा इसकल पर वो है अपनी गाक्तर प्रिग्या वार्ती जी भोपाल की जो कथा वाच्छा के उनके शीरी मुख से कथा का प्रवचन किया जाएगा और कथा के अंके मिन 25 जून को बंगारे का आयोजने जिसमें महाप्रसादी और आगरा की जंका से मेरा बिनम्र नेवेगने इस घरम कारे में बढ़ चल का रिस्ता लें और धरम धरम लाव उठाएं जैसी आ रहा है जैदेवी ऑस्पिटल दिल्ली गेट आगरा का हूँ और मुझे श्री नरे स्वाजी पहुंचे थे कि दाशाव एक सहर में ऐसा कारकर्म किया जाए जिससे कि थोड़ा सा अपने सनातन धर्म की प विचार है तो फिर श्रीवती प्रग्याजी से संपर किया गया बोपाल में है जो और होने अपनी स्वत्ति दी कि हम लोग 18 तारीक से 25 तारीक जून तक यह राम कता का आईजोलिंग करेंगे इसका प्रोग्याम इस प्रकार है 18 तारीकों सुबह कलस यात्रा होगी सुबह साथ वजे से और नौ वजे तक बेस्नो देवी बेस्नो देवी दाउजी मंदर से शुरू होगी और फिर लुआ मंडी होती ही फिर यही पर आगे खतम होगी होटल विश्वास में जिसमें कता क प्रती दिन हम लोगों ने साम तीन वजे से साथ वज तक किया है और पचीश जूम को हम लोगों इसका समापन रखा है और जिसमें के लास्ट में भंडारा होगा और हम लोग चाहेंगे कि ज्यादा से ज्यादा लोग प्राम कथा का अनंद लें लेके हम लोगों को अनुग झाल